नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि दिनेश अरोड़ा आज सरकारी गवाह के तौर पर राउज एवेन्यू कोर्ट में बड़ा खुलासा करने वाले हैं। दरअसल सरकारी गवाह के तौर पर उनका बयान आज ऑन कैमरा रिकॉर्ड किया जाएगा राउज एवेन्यू कोर्ट में। इसमें कहा जा रहा है कि शराब घोटाला मामले से लेकर के कई बड़े खुलासे वो कर सकते हैं अपने दिए गए बयानों में। इसी के साथ ही इस निशाने पर Manish Sisodia और भी ज्यादा मुश्किलों में घिरते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि पिछले दिनों ED ने जहां ये कहा था कि सबूत मिटाने के इरादे से 140 फोन कई लोगों ने बदले, जिसमें से Manish Sisodia भी शामिल रहे, यानी कि इन लोगों ने 140 डिवाइसेस फोन बदले हैं ताकि डिजिटल सबूत मिटाए जा सके, चैट, कॉलिंग जो भी चीजें थे वो सारी चीजें मिटाई जा सके। लेकिन इनके लिंक जो है वो ED को लग गए। इसी के साथ ही कैसे 100 करोड़ रुपए की रिश्वत देने की कोशिश की गई थी सरकारी अफसरों को, ये भी चीजें सामने आई है। और इन तमाम बातों का खुलासा आज दिनेश अरोड़ा कर सकते हैं कि कैसे और किस तरीके से इन सारी चीजों को अंजाम दिया गया, कैसे शराब घोटाला मामले में इसकी साजिश रची गई और कैसे इस प्लान को अंजाम दिया और साथ ही इसमें कौन-कौन से और भी लोग शामिल हैं। हालांकि CBI ने जो एफआईआर दर्ज की है उसमें 15 लोगों के नाम शामिल है, जिसमें से 8 लोगों के खिलाफ लुकआउट सर्कुलर नोटिस भी जारी किया गया है, यानी कि वो कि कहीं भी बाहर नहीं जा सकते देश से। और इसी के साथ ही 15 जो नाम है उनमें से सबसे पहला जो नाम है वो Manish Sisodia का है। Manish Sisodia यानी कि दिल्ली के डेप्यूटी सीएम, उनका नाम नंबर 1 आरोपी के लिस्ट में शुमार है। ऐसे में कहा जा रहा है कि और भी कई लिंकअप्स का आज खुलासा हो सकता है। इसी के साथ ही कैसे रिश्वत दी गई है और कौन से सरकारी ऑफिसर इससे जुड़े हुए हैं, इन तमाम चीजों का खुलासा आज दिनेश अरोड़ा के इस बयान से हो जाएगा। आपको बता दें कि उन्होंने एक अर्जी दायर की थी और ये कहा था कि वो सरकारी गवाह बनने के लिए तैयार है, जिसके बाद कोर्ट ने ये अर्जी स्वीकार कर ली और वो अब ED के सरकारी गवाह बन चुके हैं। और अब वो दिनेश अरोड़ा जो है वो Manish Sisodia और इस शराब कांड में जुड़े जितने भी लोग हैं उनका काला चिट्ठा खोल रहे हैं। उनकी पेशी 11 बजे ही कोर्ट में हो चुकी है और इस वक्त वो बयान अपना दर्ज करवा रहे हैं। ऐसे में ये उम्मीदें लगाई जा रही है कि शराब घोटाला मामले से लेकर के तमाम जो सबूत हैं और जो खुलासे हैं, शायद जितना सोचा जा रहा था उससे भी बड़े खुलासे दिनेश अरोड़ा के माध्यम से हो सकते हैं। और इस मामले को लेकर के पहले भी कई गिरफ्तारियां हो चुकी है। vijay nair की भी गिरफ्तारी हुई, इसी के साथ ही 2-3 और नाम है जिनकी गिरफ्तारियां हो चुकी हैं। और इसको लेकर के अभी भी कई जांच जुटाए जा रहे हैं, कई सबूत जुटाए जा रहे हैं और गवाह भी तैयार किए जा रहे हैं। रोज पूछताछ में ED और CBI के नए नए खुलासे हो रहे हैं। कहा जा रहा था कि ये जो लिकर स्कीम है दिल्ली के अंदर लागू की गई है, ये बहुत ही अच्छी है। kejriwal और Manish Sisodia के द्वारा ये कहा जा रहा था कि दिल्ली के राजस्व में इससे बढ़ोतरी होगी और इसी से जनता को भी लाभ मिलेगा। ये जो पॉलिसी है वो नवंबर 2021 में लागू की गई थी, लेकिन बाद में इसकी अनियमितताओं को लेकर के बहुत सारी शिकायतें दर्ज कराई गई, जिसके बाद इसको लेकर के एलजी से शिकायत की गई और एलजी से ये कहा गया कि इसको लेकर के मामले की जांच करवाई जाए, जिसके बाद एलजी ने इस पर एक्शन लिया और जब एक्शन की बात सामने आई तब अचानक से aam aadmi party जो कल तक ये कह रही थी जो शराब पॉलिसी है, excise policy है, वो बेहद अच्छी है, बेहद कारगर है, वो अब ये कहने लगती है कि इस शराब पॉलिसी को बंद करनी होगी, दिल्ली में इसका बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है। लेकिन जैसे ही इस मामले में जांच होती है तब ये पता चलता है कि ये दरअसल कारगर नहीं थी, बल्कि इसके आड़ में बहुत सारे घोटालों को अंजाम दिया गया और इस वजह से इस मामले में लगातार जांच होती रही। जहां CBI ने कई जगहों पर रेड की तो वहीं Manish Sisodia के घर पर भी CBI ने रेड करी थी। इसी के साथ ही उनके पीए से भी पूछताछ की थी और बाद में जब इसमें घोटाले की बात सामने आई तब ED ने भी इसका केस संभाला और उन्होंने भी इस पर छानबीन करनी शुरू कर दी, जिसके बाद एक के बाद एक नए नए खुलासे लगातार होते रहे, अहम गिरफ्तारियां होती रही और इसमें न सिर्फ Manish Sisodia या फिर बिजनेसमैन शामिल हैं, बल्कि कई ऐसे सरकारी अफसरों का भी नाम शामिल है जो कि इस शराब घोटाले में लिप्त पाए गए हैं और उनके खिलाफ ये केस दर्ज है। यानी कि जो पंद्रह लोगों के नाम इस पर शुमार है एफआईआर में, उनमें से सरकारी ऑफिसर, बिजनेसमैन, कारोबारी और Manish Sisodia के नाम मुख्य हैं। तमाम लोगों की गिरफ्तारियां चल रही हैं। इस बीच दिनेश अरोड़ा ने जहां अर्जी दायर की कि वो सरकारी गवाह बनना चाहते हैं और इस मामले को लेकर के वो जो भी जानते हैं वो अब अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं, जिसके बाद कोर्ट ने उन्हें परमिशन दे दी, उनकी अर्जी को स्वीकार कर लिया और आज वो अपना बयान रिकॉर्ड करवा रहे हैं दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में। यानी कि कहा जा सकता है कि इस मामले में तमाम जो लिंक है उसको लेकर के बड़े खुलासे होने वाले हैं और अब Manish Sisodia और इसी के साथ ही आप सरकार के लिए काफी ज्यादा मुश्किल भरा ये समय हो सकता है। एक ओर जहां एमसीडी का चुनाव होना है तो वहीं दूसरी ओर विधानसभा चुनाव भी हो रहे हैं। ऐसे में लगातार एक के बाद एक मामले के खुलासे हो रहे हैं। किस लेवल पर दिल्ली के अंदर kejriwal सरकार ने करप्शन को अंजाम दिया है, ये तमाम चिट्ठे खुलते हुए नजर आ रहे हैं। पहले तो देखने को मिला कि शराब कांड में कैसे Manish Sisodia गिरे, उसके बाद सत्येंद्र जैन का भी money laundering मामले में नाम सामने आया, अमानतुल्लाह खान को भी लेकर के कई चीजें सामने आई और उन पर भी ये चार्जेस लगे हैं कि कैसे उन्होंने अपने घर पर गैर लाइसेंसी हथियार रखे और कितने ज्यादा कैश बरामद हुए उनके घर से और इसी के साथ ही वक्फ बोर्ड में कितना ज्यादा घोटाला किया, ये मामला सामने आया। इसी के साथ ही देखने को मिल रहा है कि अब सुकेश चंद्रशेखर, जो कि महाठग के नाम से जाने जाते हैं, उनको भी केजरीवाल की पार्टी ने ठग लिया और 50 करोड़ रुपए कैसे उनसे हथियाए गए ताकि उन्हें aam aadmi party में साउथ इंडिया में एक अच्छी पोजीशन दिया जा सके और इसी के साथ ही राज्यसभा में टिकट दिया जा सके। जब उन्होंने एक के बाद एक कई लेटर बम फोड़े तो इसके बाद केजरीवाल ये कहते हैं कि कौन सुकेश चंद्रशेखर, मैं किसी सुकेश चंद्रशेखर को नहीं जानता। और उन्होंने भी इसका आरोप जो है BJP पर मढ़ दिया और कहते हैं कि ये तो BJP की ओर से है जो इस तरीके से पत्र लिख रहा है और aam aadmi party को बदनाम करने की कोशिश कर रहा है। जिसके बाद सुकेश चंद्रशेखर ने एक और लेटर लिखा और सीधे तौर पर यह चुनौती दे दी कि अगर मैं सच बोल रहा हूं तो क्या सीएम के तौर पर केजरीवाल इस्तीफा देंगे, अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो मैं फांसी पर चढ़ने को तैयार हूं। इसी के साथ ही उन्होंने लाई डिटेक्टर टेस्ट की भी चुनौती दे दी, लेकिन इसको लेकर के फिलहाल कोई रिएक्शन केजरीवाल सरकार की ओर से नहीं आया है। लेकिन कहा जा रहा है कि अब शराब घोटाले मामले में कई बड़े खुलासे हो सकते हैं। कैसे 100 करोड़ की अग्रिम रिश्वत देने की कोशिश की गई सरकारी अधिकारियों को। इसी के साथ ही जो Manish Sisodia ने भी एक एफिडेविट दायर की थी सुप्रीम कोर्ट में और ये कहा था कि जो सरकारी ऑफिसर्स हैं उनकी बातों को नहीं सुनते, दिल्ली सरकार की ओर से कोई कॉल या मैसेज किया जाता है तो उसका रिप्लाई नहीं करते, कोई काम लिखित में दिया जाता है तो उस पर भी एक्शन नहीं लेते। लेकिन कोर्ट ने इसको सिरे से खारिज कर दिया था और कहा था ये जो शिकायत की गई है वो बेबुनियाद है, गैर जरूरी है। इसी के साथ ही देखने को मिला था कि एक और ED ने कहा था, खुलासा किया था इस बात का कि कैसे 140 फोन को नष्ट किए गए ताकि सबूत को मिटाया जा सके। तो इन तमाम चीजों को लेकर के आज दिनेश अरोड़ा अपने बयानों में खुलासा कर सकते हैं। ये जो बयान है वो बाकायदा ऑन कैमरा रिकॉर्ड करवाया जाएगा ताकि कल को केजरीवाल सरकार ये ना कह दे कि ये जबरदस्ती उनसे बुलवाया गया है या फिर जबरदस्ती ये चीजें करवाई गई हैं। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।